Hello students, welcome to PVR study. तो साथियों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई अच्छी चल रही होगी। आज की ये आपकी आ, क्लास नंबर 22 होगी, पार्ट 22 है ना। तो आपने लगभग तीन चार चैप्टर ख़त्म कर लिए हैं, ये भिन्न का चैप्टर भी ख़त्म हो रहा है आज, कल से एक नया अध्याय होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है जो कि आपकी परीक्षा में पूछा गया है, अध्यापक भर्ती परीक्षा। ये जो क्लास हो रही यूपी टेट, सी टेट और सुपर टेट की कंबाइंड क्लास है, सबके लिए महत्वपूर्ण है। कह रहा है कि निम्न भिन्नों में से ये भिन्न दी गई हैं चार पांच, इनमें से कह रहा है कौन सी भिन्न एक बटा दो से बड़ी है तथा चार बटा पाँच से छोटी है। पहले हम इन दोनों का मतलब समझें तब हम तुलना कर सकते हैं। देखो भाई, एक बटा दो का मतलब हुआ बच्चा जीरो पॉइंट फाइव है ना बाबू, हुआ ना ये, इसका मतलब यही हुआ। और चार बटा पाँच का मतलब क्या हुआ, भाग करोगे, आपको पता है बेसिक math सबको आता है, ये भाग तो कर लोगे, पाँच अट्ठे चालीस ना, इसका मतलब हुआ पचास पैसा लगभग है अगर पैसे से तुलना करें, इसका अस्सी पैसा। अब इन जो भिन्न दी गई है, कह रहा है इसमें कौन सी भिन्न एक बटा दो से बड़ी है, मतलब इससे बड़ी होनी चाहिए और इससे छोटी, यानी पचास पैसा और अस्सी पैसा के बीच में किस भिन्न का मान है। मतलब जो इससे भी छोटी होगी उससे कोई मतलब नहीं है, जो इससे भी बड़ी होगी उससे भी कोई मतलब नहीं है, जो इन दोनों के बीच में हमें उसी को निकालना है। तो देखो अगर इनको आप करोगे, ये ऑप्शन में दिया है, ये सीधी सी बात है जीरो पॉइंट एट होगा, ये इसके बराबर है, जैसा ये कह रहा है छोटी बड़ी वैसा तो है नहीं, बराबर है, तो इससे हमें कोई मतलब है नहीं। अगर हम इसको बात करें तो बच्चा ये सत्तर पैसा है बाबू, कितना है ये सत्तर पैसा है। आप देखो तो सात बटा दस समझना और फिर बताना। आगे देखो अगर इसका मतलब हम देखें तो आपको पता है अगर इसको हम भाग करेंगे चालीस से, भाग करना आप लोग जानते हो। और हाँ एक बात और समझ लो, अगर हम वैसे देखें तो हमें उत्तर मिल गया है। क्यों हमें उत्तर इसलिए मिल गया है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न, यानी हमें तो सिर्फ एक ही भिन्न चाहिए ना, एक से अधिक तो चाहिए नहीं, इसमें ऑप्शन एक ही सही होगा, सब तो सही नहीं होंगे। तो हमें ये मिल गया क्योंकि ये सत्तर पैसा है ना भाई, ये पचास पैसा है अस्सी पैसा है, तो पचास और अस्सी के बीच में तो सत्तर आएगा ना, हमें बीच वाले तो निकालना है ना, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, और सब करने का कोई ज़रूरत ही नहीं है, समझ गए ना, इससे सबसे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि कंपटीशन की अगर परीक्षा है तो उसमें सिर्फ एक ही ऑप्शन सही होगा, सब तो सही नहीं होंगे। तो बस हो गया ये क्वेश्चन। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। इनमें सारे ऑप्शन नहीं चेक करने, अगर नहीं मिलता दूसरे पे तो हम और भी ऑप्शन चेक करते हैं, लेकिन और ऑप्शन से हमसे कोई मतलब है नहीं। चलिए अगला देखते हैं। अगर आपको ये भाग करना नहीं आता कैसे हुआ, तो आप जीरो लेवल math देखिए, बेसिक math, जिससे कि आपको ये सब आ जाए, वहाँ पे हम इसको डिस्क्राइब करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है बहुत जल्दी, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगले सवाल के लिए बस थोड़ा सा दो सेकेंड।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बहुत ही सिंपल है और ये आपकी अध्यापक भर्ती परीक्षा में पूछा गया सवाल है, बहुत ही प्यार से देखना। कह रहा कि एक भिन्न पाँच बटा आठ के तुल्य है। तुल्य का मतलब होता है इक्वालियंट है। इसके हर व अंश का योग 91 है, यानी हर और अंश मतलब न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को जब ऐड किया जाता है तो उनका जो सम आता है 91 आता है। इस भिन्न के अंश व हर में क्या अंतर है, क्या डिफरेंट है, ये बताना है। चलिए सबसे पहले हम न्यूमरेटर को मानते हैं। Let's numerator is x. Hindi में हम लिखेंगे माना दी गई भिन्न का अंश बराबर क्या लिखेंगे, अंश बराबर यक्स। ठीक है भाई, सिंपल सी बात है, कह रहा है अंश व हर का योगफल 91 है, तो अगर ऐसे देखा जाए तो हमें दोनों मिल जाएगा। देखो समझो, अगर अंश यक्स है, कह रहा कि अंश और प्लस हर बराबर 91 है, ये बोल रहा है। हमने अंश को यक्स मान लिया है तो यक्स प्लस हर बराबर 91, यहाँ से हर बराबर लोगे तो 91 माइनस यक्स, यानी हमें दोनों चीज़ें मिल जाएंगी, अंश यक्स और हर 91 माइनस एक्स। ये ठीक है भाई, ये अंश हो गई, ये हर हो गई, अतः भिन्न बराबर क्या हो जाएगी, अब लिखो अतः भिन्न बराबर भिन्न कितना हो जाएगी, यक्स अपान 91 माइनस यक्स। तो ये तो ऐसे कोई भिन्न होगी नहीं, लेकिन इसमें यह भी कह रहा था कि इसके तुल्य है, तुल्य का मतलब होता बराबर है, उसके इक्वालियंट है। ठीक है, तो अब क्या करोगे प्रश्न अनुसार, देखो मैं एकदम विस्तार से बता रहा हूँ, आप इनको इक्वल कर दोगे, यक्स अपान ninety one minus x equal five upon eight के बराबर कर दोगे, क्रॉस मल्टीपल कर लो तो आठ यक्स बराबर ये पाँच और नाइन्टी वन माइनस यक्स। ठीक है, इसको तो कर लोगे ना, इस तरह से आप इनको हल करोगे तो इसका आंसर कितना आएगा, ट्वेंटी वन आएगा। इसमें कोई किसी को झंझट नहीं होना चाहिए। अब इधर साइड में समझ लो भाई, ये गुणा तो करना पड़ेगा, ये पाँच एकम पाँच और पाँच नौ पैंतालीस माइनस पाँच यक्स, ये इतना करना ही पड़ेगा। इधर आएगा ये प्लस हो जाएगा तेरह यक्स बराबर ये चार सौ पचपन, यक्स बराबर चार सौ पचपन बटा तेरह। हमें पता है कि तेरह दूना छब्बीस, क्यों कुछ गड़बड़ हो रहा है का मुझे लग रहा है यार, ये देखो तो क्या गड़बड़ हो रहा है। आ, यहाँ समझने की कोशिश करते हैं हम लोग, कुछ गड़बड़ लग रहा मुझे ये। देखो ये गड़बड़ कुछ भी नहीं है, ये बस केवल भाग सही सही कर लो बस, मुझे जहाँ तक यही लग रहा है। देखो ये भाग हम लोगों ने थोड़ा मिस्टेक किया, नीचे थोड़ा कम दिख रहा है, ऊपर चलो, ऊपर चलें, यहाँ साइड में कर लो भाई। देखो समझो, यहाँ पे यक्स का वैल्यू फाइंड करोगे जब आप, तो यक्स बराबर ये चार सौ पचपन बटा तेरह हो जाएगा, तेरह तिया उनतालीस, तेरह पचे पैंसठ ना भाई, छः हो जाएगा पैंसठ। यक्स का मान कितना आ गया? पैंतीस, मतलब ये क्या है? अंश है। अतः हर बराबर कितना हो जाएगा बच्चा? हर बराबर हो जाएगा बाबू 91 माइनस यक्स, यानी 91 माइनस पैंतीस, इसमें से घटा लो, 11 में से 5 गया 6, इसमें से एक उधार गया था 8, 8 में से 3 गया 6, यानी हर कितना हो गया? 56 हो गया। कह क्या रहा था? कह रहा था कि इनके अंश व हर में कितने का अंतर है, यानी कि 56 से 35 घटा लो, सिंपल सी बात है, इक्कीस आ जाएगा, घटा के देख लो, ये इक्कीस इसका आंसर हो जाएगा, है ना। कितना आसान, समझ में आ गया ना? लिख लो जल्दी से। ये क्वेश्चन पूछे गए परीक्षा में, थोड़ा घुमावदार है, अगर आप देखो तो इसमें थोड़ा दिमाग ज़्यादा लगाना है। मतलब पहले तो आपको भिन्न मानना है, फिर उसका मान निकालना है, फिर आंसर मिलेगा, फिर उसको घटाना है, तब जाके आंसर होगा। अगले सवाल के लिए बस 3 सेकंड का इंतजार, चलिए जल्दी से वीडियो को रोकिए और फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, बहुत जल्दी करिए। साथियों वैसे आज बहुत देर हो रही तो मैं सोच रहा हूँ आपको दो ही क्वेश्चन दिखा देते हैं, अब बड़ी बड़ी क्लास आपको अगली क्लास में देंगे, ठीक है। तो आज की ये क्लास यहीं पे खत्म होती है। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें, जिससे कि हम इस तरह से आपको बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास दे सकें। और हाँ, अगर आप इसे PVR study app में देख रहे हैं तो नोट्स बनाएं, रेगुलर देखें। वैसे वहाँ पर ऐप में तो आपको पूरा कोर्स मिल गया होगा, आप अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को। तो अगली क्लास जल्द ही आपके सामने होगी।